हेलो फ्रेंड्स क्रिस्मास स्पेशल में मैं इस बर लेके आई हूँ कोलकाता स्टाइल हेल्दी पनीर काथी रोल देखिए सबसे पहले पनीर ले लिये है इसको कट कर लेते हैं चोटे-चोटे पीसेस में हम हुआ है हैं रोल तो आप लोग बनाते होंगे लेकिन इस बाद देखिए इंडियान स्टाइल में यह देखिये सारे जो सबुछी बग्रा प्याराज एक यह सब है डिए कोलकाथा स्टाइल पनीर काथी रोल है देखिए कैसे बनाया है लेकिन हापे मैंने हेल्दी बनाया है सबसे पहले में आठा ले लेती हूं आठा मैदा दोनों ही यूज की हूं मैं एक्टॉली स्ती स्टाइल जो होता है वह इस करते हैं तो में हेल्दी बनाने के लिए तो आठा ज्यादा मैधा थोड़ा सा कंभण आप लोग चाहिए तो श्रीफ आठा में भी बना सकते हैं लेकि आठा और मैधा में ले ली पर अपलोग यहाँ पर सा ओईल दी हूं रिफाइंड ऑल और थोड़ा सा नामा पानी डल के ए स्मूढ डौ बना लेंगे है आपलोग चाहे श्रीफ आटे से भी आटे से भी बना सकते हैं मैबे से जड़ा टेस्effective ऻबनता है क्योंकी माइदे स्ट्रीट स्ट्म एप तो मैं लच्चे में बनाते हैं तो मैने तो गर में बनाई हूँ सिंपल तरीके से आप लोग फ़र में आसानए से इसको बना सकते हैं इसलिए और अटा और मैधा दोनों यूज़की हूँ इप्कष्जा है तो आप लोग स्रिफ 8 से भी बना सकते हैं और healthy बनेगा यह सारे स्पाइस जो इंडियन है अब लोग देखिए बहुत आसान है और अभी क्रिस्मास है निवी यार है विंटर है तो गर्मा गरम खाने का मन करता है यह देख थोड़ा तेल डाल के इसको और थोड़ा सा स्मूध बना लेते हैं अब यह निवी यार वी का रहा है तो सब को मन करता है खाने का यह देखे यहां पर एक पैन गरम कर लेती हूं और तेल डाल देते हैं पहले यह स्टाफिंग है इसका रोल का यह बना लेते हैं बहुत ही हिल्दे आप लोग ऐसे भी बना सकते जो रिने की स्पेशली बनेगा यह देखिए चॉप्ट गर्लिक है यह और हरी मीर्च ले लिए है और अध्रतिनों ले ली हूं चॉप करके अच्छे से थरस स्टायर कर लेंगे यहां पर प्यां स्लाइस करके रखी थी इसको डाल दी हूं मैं बहुत आसान है बनाना आप लोग बना यह कॉमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा कैसा बना हैं वीडियो एंड तक देखिएगा स्किप कीजिएगा यह रएट बेल पेपर यूज सके यह अपने दो इसको स्किप भी कर सकते हैं मैं यूज हो मेरे पास यहलो बेल पेपर और येija तीनो ए लालक अलरका यह ग्रीlagen और टमाटर एक्चुली वो इसको बेल पेपर बोलते हैं टमाटर भी ले ली हूँ और तौर सॉल्ट डाल देते हैं यह नमक जो फिर सोफ्ट कर लेंगे इंडियान वे में बनता है इंडियान मसाले से बहुत ही आजान है बनाना अप्रो के पास बेल पेपर नहीं रहेगा तो स्रीफ कैपसी कम और प्यांच से भी बना सकते हैं तो से सॉफ्ट कर लेते हैं अब इसमें सारे जो स्पाइसे से बेसिक धनिया जीरा हल्दी लालमेज सभी डालेंगे और अच्छी से मिक्स कर लेंगे मसाले अब थुरा सा पानी का चिटा देंगे इदी कि पानी के ताइप ताकी मसाला ना जले और यह जो पनीर हैं इसको मीक्स कर लूँगी अब इसमें करम मसारा पाउडर है इसको बनाईए और गेस्ट को भी खिलाईए और बच्चों को जरूर खिलाईएगा जो टिफिन वगेरा में दीजिएगा ये देखिये हो गया है तो इसको निकाली हुए गिश में ऐसे भी आप लोग खा सकते हैं इसको जरूरी नहीं है इसको बनाओ एक डिश ले लिया या तो पराठा रोटी के साथ ऐसे भी ले सकते हैं देखिए कितना बढ़िया बना है इसको अभी साइड में रख देंगे और चो रोटी पराठा है रोटी बना लेंगे पहले गोल गोल करके अप लोग लच्चे में भी बना सकते हो भारी हो प्लेन बच्चों को टिफिन बॉक्स में या लंच बॉक्स में आप लोग ऐसे बना के दे सकते हैं क्योंकि यह जो मसाले वगरा सब घर में रहता है यह देखिए रोटी शेप में बना लीजिए एक बन गया है सेकंड बनाते है सेम प्रोसेस है बहुत ही हेल्डी है थोड़ा समयदा ही इसको अनहिल्डी कर दिया है बस हो गया है अब सेकेंगे एक पैन गरम कर लेते हैं देखे पैन गरम हो गया है तो यह जो रोटी है इसको डाल देंगे दोनों तरफ थोरा थोरा सेकेंगे थोरा दोनों तरफ हरका लोग सोचते हैं क्या दे बच्च पो टी आ लांच बाक्स में तो आप लोग यह आसान इसे दे सकते हैं इधर मैं आल डाल दी तेल जो रिफाइन डान अएलिब तो आप लोग सटेल पयक कर सकते हैं विया कि फिन बॉक्स में एक हो गया है सेकेंड सेम प्रोसेस में इस एक लेंगे अब रैपिंग जो है यह अलग-अलग टाइप के होते हैं देखिए अब बन गया है अब इसको भी तार लेंगे आप देखिए थोड़ा सा इसको देखिए ऐसे रख देते हैं और सौस में मैं देखिए जो धनिया पुदिने की चटनी है यह रखा हुआ था तो इसको डाल दिया और थोड़ा सा टमाटर सास लगा दिये और यह जो स्टफिंग बना के रखी थी इसको डाल दूँगे थोज ओपर से सास डालेंगे चाहे आप लोग चीली सास भी या मैयोनस भी डाल सकते हैं अधा जो प्याज का स्लाइस और धनिया पत्ती नहीं रखी थी इसको कट करके इसको डाल दूँगी उपर से देखिए बहुत बढ़ी हाल लगता है खाने ने अब आप लोग बनाईए और निम्बू का रस निचोड़ देंगे पीर इसको बटार पेपर में फोल कर लेंगे फोल कर लिए एक हो गया है इसको साइड में अभी रख देंगे अब सेकेंड वाला भी एसे सम्साय में फोल करेंगे इसे टमाटर सॉस और जो धनिया पती वाला सॉस चट्नी है उसको रिष्प्रेट कर देंगे और फील यह जो पीछ में रख देंगे प्याज डालेंगे धनिया पत्ति और प्याज रखी ती में और इसपर से निम्बू क बरस निचोड़ देंगे और इसको बटर पेपर में फोल्ड करेंगे है ना बहुत असन बनाना तुरसा टॉमाटर सॉस भी डालना भूल गई इसको उपर से डालेंगे चाहिए आप चिली सॉस भी डाल सकते हैं ऐसे फोल्ड कर लेंगे देखिए अब तोगा सगी गया तो इस आपट बन गया थांक्स पॉर वाचिंग नहीं रेसिपी फीर आएंगे नहीं रेसिपी के साथ बाई